माई लॉड इम्यानुवल भारत से ही हुई है खुगलों ने काई सालों तर उन्पे राज किया उन्होंने उनका खाजाना जरूर डाल लेकिन उनकी तहजीद नहीं लूप पाए उनकी दागत वेदों, शिक्षा और सभेदा में है वो दागत चीन लो, फिर भारत को लूटना असान हो जाएगा भूट डालो और राजकरो की नेति से अंग्रेजों ने भारत की शासन रवस्ता तहस नहस कर दी है और तरफ खलबली है कुछ राजा और पालेगार आजादी के लिए बिटिश के खलाब आंदोलन छेड़ चुके है हम जानते हैं कि पहला स्वकंतरता संप्राम 1857 का सैनिक उप्रोव था जिसमें जासी की रानी लक्ष्मी भाई ने बहुत बड़ी बुमिकाने भाई भाई माहरानी जासी के नेत्रित्व में स्वतंतरता की ये लड़ाई शुरू हुए तीन महीने हो गए 20,000 योदा हमारे साथ मैदान में उत्रे और अब सिर्फ हम सो योदा ही बचे कल अगर हम रणु भूमि में उत्रे तो फिर हम सो भी नहीं बचेंगे ये सो दंतरतासंग राम हमने शुरू किया था और हम ही इसे खतम करेंगे हार हार भादे हार हार भादे हार हार भादे योद्धा का सरकट भी जाये तब भी हाथ से तलवार में ही जूटनी चाहिए युद्ध में प्राण देने वाला शिव के समार है सिरापती इस लड़ाई को रोखने का हक आपको किस ने दिया इस महा संग्राब को ना तो मैंने शुरू चिया और नहीं आप लोगोंने आप लोग लड़ने से डर रहे हैं क्यूंकि सिर्फ सो बचे हैं इस युद्ध का पहला विकुल दस साल पहले भूने वाला था एक अकेरावीर इस प्रिटिश सामराज्य की जड़े हिला देने वाला योधा एक ही था बेटा हुआ है लेकिन मरा हुआ उसका जन में ही एक महा युद्ध था और उस युद्ध में वो मृत्य को मार के भी जई हुआ वो मृत्यू को हरा कर पैदा हुआ है अब मृत्यू से छूब भी नहीं सकती वो एक योगी था एक महा युद्ध था स्वातंत्र की पहली अलख जगाने वाला रेनारू का सूर्या नोसम के पालेगार जैरामी रेड़ी ने अपनी दोनों बेटियां उयालावाडा के पालेगार मला रेड़ी से ब्याही थी बड़ी बेटि ने दो पुत्रों को जन दिया और छोटी ने एक को जिसने सिर्फ छे बरस की उम्र में दिखा दिया कि वो कोई साधरन बालक नहीं है उन दिनों सीमा में भीशन अकाल पड़ा था वर्षा के लिए यग्य करना था यग्यम में मजजारी के कि सीवनशच को जगनात परवत पे दीप्रजवलित करना था इस विधान के लिए नरसीमा रेड़ी को चुना गया हर कार्थिक पुर्णी मा को नर्सिमा रेड़ी के हाथो दीप प्रजवलन किया जाता आसपास के सैक्णों गाउं के लोगों का मानना था कि ये दिया एक उजवल भविश्य का संकेत है नर्सिम्मा रेडिक को उनके नाना ने गोद ले लिया, क्योंकि उनके पास नोसम के लिए का उत्तराधिकारी नहीं था नाना, बलो आप जानते हो वरफ क्यों मारे गए? यह बेटिश राज है बेटा, जो उनसे सवाल पुछता है, उनके खिलाफ जाता है, उसे माल दिया जाता है आप तो पालेगार हैं ना, आप कुछ की कर सकते हैं? हम नाम के पालेगार हैं, यह अग्रेज हमारे देश में घुसाए, हमारे अधिकार चीन लिए और हमारी जनता को लूटने लगे, अपनी बंदोखों से तरा कर हमारे सत्ता हत्याने के लिए, वो हमारे आगे पैसे फेकने लगे, मुठी भर, जिसके हमें आदत पढ़ गई और तब से हम जिदा लाश बन गए हैं लाशों की तरह जीने से तो अच्छा है, हम वित्रोई की तरह मर जाए नाम आपने पूरे देश का ब्रहमन किया है, क्या सारी देश में गोरे लोग हमारे लोगों को इसी तेरा मार रहे हैं हमार रहे हैं, तो हमें भी उन्हें मार देना चाहिए ना, दर्सिभा, पुष, तो मुझे आशिरवाद दीजी, बटा, मैं मारूगा उनको तुम अकेले कितने इंग्रियों सो कुमार होगे, दसको तो कटम करी सकता हूँ, हजारों की सेना है उनकी, वो मार देंगे तुमें, तो मर जाओंगा, मारना मरना मात दूना ही, मत है जीत, जीत के लिए तुम्हें युद्ध करना होगा, युद्ध करने के लिए तुम्हारे लोगों का साथ अवशक, उनका साथ तभी मिलेगा जब तुम, वही अगनी उनके अंदर जला पाओगे जिद तुम्हारे हुद्ध के अंदर, स्वैम युद्ध मन्ना, तुम्हारा शस्त्र ये नहीं, तुम्हारा शस्त है, ये, तुम्हारे परले, स्वैम बब विजए प्राप्त करनी होगे, सबसे पहले इस्ट इंडिया में ब्रिटिश कानून लागू किया जाए, छोटे इलाकों से शुरू करके, धीरे-धीरे समय के साथ, पूरे इंडिया में इसे पहला दिया जाए, मौजूद अटैक्स 300% बढ़ा दिया जाए, और इस तरह ब्रिटिश सामराजय ने भारत पर कबजा कर दिया, वो बड़े अपसर जिनका अकेला मपसर भारत को लूट ना था, उन्हें उंची कुर्सियों पर बिठाकर हमारी देश भेज दिया गया, शैतानों की सेना का नुमाइंदा कौकरेन दक्षिन भारत की तरफ बहने लगा, जिसे भारतिया उपमाहा द्वीब की रीड की हड़ी कहा जाता है, लेकिन उसे वीर भूमीर रेनाडू के बारे में क्या पता था, वो कहां जानता था कि रेनाडू का सूर्य, अंधकार की छाती जीर कर उदै हो चुका है, रेनाडू की धर्दी 61 छोटे छोटे राज्यों में बटी हुई है, इन राज्यों के सामन पालेगार कहलाते हैं, ब्रेटिश इन पालेगारों से उनकी सक्ता और एक्ता दोनों छीन चुके हैं, लेकिन अवुकुराज्यों के पालेगार अवुकुराजु, माईदु कुरु के पालेगार वीरा रेड्टी और करमील के पापा खान, उन एक्सक पालेगारों में से हैं, जो आज भी स्वतंत्रशासन कर रहे हैं, नर्सिमा रेड्डी ने इन सबको एक जुट करने के लिए एक महुट सब का आयोजन किया, स्वामी, मेरा बेटा नर्सिमा अंग्रेजु के इच्छा की वरुथ, ये महुट सो कर रहा है, क्या वो सफल होगा? नर्सिमा रेड्डी को याम आदमी नहीं है, वो कृत्वी पर एक लक्ष लेकर जिन्मा है, एक हाथ में तल्वार और दूसरे हाथ में वेद के साथ उसका पानन हुआ, उसे अब कोई नहीं रोक सकता हुआ। ये तुमारे निर्थ का भी समय हो रहा है, जल्दी गड़ना। तुमारे निर्थ का भी समय हो भागवाना। क्या हुआ बिटी हाँ स्वामी जी अंदर कोई है अच्छा वो महुट्सों से पहले सरोगर में रहने वाले संद्रीशों स्वामी की स्थुधिकर्णी की पृथा है हाँ लेकिन इतनी देर पानी में जल में सांस रोपने की विद्य जानने वाले एक महापुरुश है मज्जारी नसिमारी डिशी आज कई सालों बाद तुम्हारे लाएवे वस्तरों से भगवान का फिर श्रिंगार हो रहा है पापाखा यह हमारे भाई नसिमारी डिशी की महिमा है कि अंग्रेसों का बंद करवाया हुआ यह उन सम फिर से शुरू हो गया या अल्ला इस जश्न को किसी की नजर ना लगे सब मिलकर दूआ करो मैं इसे होने नहीं दूँगा क्या उपराजो इस मेले की तैयारियां युद्ध स्थर पे हुई है कहां कहां से लोग मिला देखने आ रहे हैं होने नहीं दूँगा का क्या मतर्द यह मेला कौन करवा रहा है नर्सी महरेडी इस मेले में योगतान हमारा भी है ना पर नाम नर्सी महरेडी का होगा अच्छा मुकाबला कौन जीतेगा नर्सी महरेडी और कौन और हम जीत चाहे तो तो भी सब नर्सी महरेडी की जैकार करेंगे कि उसने इतना निश्पक्ष मुकाबला करवाए यानि जीते कोई भी जैकार उसी की होगी क्या ये सही होगा बसिरेडी तो नहीं जीतेगा अपने हाथ में को देखो वा वो नशेली दवा बैलों को बागत कर देगे नरसे मा रेटी हो या फिर भगवान नरसे मा ही क्यों न हो ये मुखाबला कोई नहीं करवा सकता बुली रेटी दवा और ज्यादा मिला दो ये मुखाबला क्या महोच सब ही नहीं होना चाहिए लक्ष्मी सुनो तो किसे ढून रही हो तोर्ण तोर्ण प्राइब चाईब भुट, खिर लला डेला हम और काहा दसी काल harशा है युट, युट युट, युट युट, खिए कि द्धूबड प्रहुए प्रदी थैख मन्हें सफ प्रवाना आरिदेख मर% कि तूमने एंहें कि अ न Юर्क्राइख सबसॉऔ कि लिए सिंहें आमिंग vapor कि आख खथी थे ख़ार आओ कि अ पर दो भीध बामबम अभाशन कोशीए .... जारे भैर खाई जोर भाग रहें कोई में बचाव जिरो भी तुझास टारे जोर तुझाद झालए झालए जे जुझाई जकाव स condemnation प्रोगा स्टारे प्रेश कόगs कर भỌ धिए अपिए। हमारे आदमी ने इसे दवा मिलाते देखा तो सच पता चला अरे जो हो गया सो हो गया कोई अन्होनी तो नहीं हुई ना भूल जाओ सब कुछ ठीक है अब कुराजू भी तो पालेगार ही है चलो छोड़ो अब जाओ सब ये उनकी खांदानी दुश्मनी है सब जानते हैं हम आशा खतम रुक जाओ यहाँ वो अकेला पालेगार नहीं है गुल मिलाकर हम 61 पालेगार हैं यहाँ पूरी की पूरी प्रजा भी मौजूद है यह उत्सव सब का है बसी रेटी राजा हो या प्रजा न्याय सब के लिए बराबर है अउको राजो को क्षमा मांगनी पड़ेगी सब चुप क्यों हैं? पिता जी न्याय की बात कर रहे हैं इनने क्षमा मांगनी ही चाहिए एक पालेगार शमा कैसे मांगेगा? अपना सर काट दूँगा लेकिन शमा नहीं मांगूँगा अवकू राजो पापा खान माना के अवकू राजो ने अबराद किया है लेकिन ये पालेगार हैं सत्तर गाओं के ये तो सब जानते ही हैं के इने मुझसे नफरत है और यही नफरत इस अपराद का कारण भी है लेकिन ये अपनी प्रजा से प्रेम करते हैं और प्रजा पर इनके कई उपकार भी हैं तो उनकी खातिर इने हम शमा कर देते हैं नरसे मारे टी तुम मुझ में अच्छाईया देखते हो ये मुझे अच्छा नहीं लगता ये मेरे इर्शा नहीं मेरा स्वाभी मान है नरसे मारे टी मेरा भी दिन आएगा अंदर से मारे टी उस दिन सर चुका कर तुम मुझ से ख्षमा मांगोगे और मैं सर उठा कर तुम्हें ख्षमा कर दोगा इस मिट्टी में वीरता है ये वीरता तुम में भी है और मुझ में भी अपनी ये वीरता दुश्मनी पर नहीं अपने देश पर खर्च करो उसके बाद में तुमारे आगे सर जुका भी सकता हो और वक्त आने पर तुमारे लिए सर कटा भी सकता क्यों रे तेरा नर्सिमा रेटी अंग्रेजों के खिलाफ पगावत करेगा हमारे मना करने के बावजूद वो यह महुत सब करवा रहा है हम यह और बरदाश्ट नहीं करेंगे पदराश्च चिठी लिख दिये मैंने अब वो लोग देख लेंगे उसे वह ख़बर पहुचाने के लिए ही तो किया असली महुत सब तो अब शुरू होगा हम जानते हैं लक्ष्मी जी लोगों के हित के लिए क्या आप अपनी कला को नए अंदाज में प्रसुत नहीं कर सकती हैं यह लक्ष्मी सिर्फ देवताओं के लिए लाचती है उन्हीं के लिए गाती है आम मनुश्यों के लिए नहीं भगवान भी तो इंसान के लिए यह ना लोगों को जगाने के लिए अपनी कला को थूड़ा सा बगल लीजे फिर देखिये कितना निखार आ जाएगा क्या हुआ अभी भी उनके बारे में सूच रही है पता नहीं डरती हूँ मैं कहीं उनकी बातों में खुण जाओं क्या हुआ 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 है क्या हुआ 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 है क्या हुआ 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 किस ने किया है ये? मैंने लगाई याग मैंने लगाई ये जिस घर में तुम दीब जलाती थी, उसी घर को तुमने जला दिया तो और क्या करती कभी हम राजाओं की तरह हैते थे अंग्रेज आये और इस भूमी को दरित्र कर दिया अंग्रेज लगान के तौर पर उठा ले गए अंदक तो मैं किसी तरह बच्चों का बेट बाती रही लेकिन मेरा बेटा चोरी पर उतराया है इससे बड़ी शर्म की बात और क्या हो सकती है जो हाथ देने के लिए उठे थे उन्ही को चोरी करता वा नहीं देख सकी मैं मैंने सुचा आप मान के जीवन से समान की मौत अच्छी क्या हो पेटा तुम्हें बूख लगी थी माँ हमें खेला दी और खुद बूखी रहती मैंने पडोशी के गर में खाना देखा तो माँ के लिए ले आया क्या ये पाप है बड़े महिया वियाला वाड़ा और नौसम के लिए के गोदामों का अनाज पेलगाडियों में भरके ले आई है आज से रेनारों की इस धर्दी पर कोई भूखा नहीं सोएगा पांट दीजिये सब में जैसा तुम का हो चोरी करना पाप होता है बेटा चोरी मतलब जो चीज हमारी नहीं उसे हाथ लगाना चोरी है और हमारी हो तो तो वो हमारा हक है उसे नहीं छोड़ना चाहिए रेड़ी जी आपने मुझे बुलवाया मैंने इस महिने की पेंशन भेज दिया रागवाचारी जब तक अच्छी फसल होती रही ये लोग तुमें इस समय पर लगान दे रहे थे या नहीं बिलकुल दे रहे थे दे रहे थे सरकार तो जाकर अपने मालिकों से कह दो सूखे में लगान नहीं मिलेगा क्या कहा ये कहा के अगले साल भी लगान नहीं मिलेगा म... मैं समझा नहीं ना माने तो हम उनकी हट्टियों का हल बनाकर अपने खेट चोदेगे और दुगन लगान चुका देगे आफ़ आने दो मुझे उसी दिन का इंतजार समझे जब तक सूखा पड़ा है अन्रेजों को लगान देने की कोई जरूरत नहीं है ये गाड़िया नरसिमहा रेड़ी को वापस भेज़ दो हमारे गोदाम से आनाज निकाल कर प्रजा में बाट दो मैं अपने लोगों को नरसिमहा रेड़ी की तरहा अंग्रेजों को लगान देने के लिए मना नहीं कर सकता मैं भी नहीं कर सकता वेरा रेड़ी, एक पालेगार दूसरे पालेगार के अलाके में तखल ना दे चलिए पिता जी, हमारी जागीर का फैसला हम खुद करेंगे हम रहेंगे नर्से मारडी के साथ, चलिए अपना मदरास प्रेसिडेंसी एक साल में जितना टेक्स परती है उसमें पूरा लंडन फच्छे साल तक पाइच के का सकता है ये तच्छा मंदलम से इता काम टेक्स क्यो आया है वहां से शुरू से टेक्स इकटा करना मुश्किल रहा है सर रीज़ रेनाडू की महिमा है सर कहते हैं वहां पैदा हुआ करगोष भी चीत ऐसे लड़ जाता अब बात यह कि वहां के बालेगार और प्रजासे परेशान होकर निजाम जी ने वो जमीर आपको सौप दिये अबी तो उसे दत्त मंदलम कहते हैं वहां आकसा सुखा पड़ता है लेकिन वो लोग किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते टैक्स तो वो देंगे लेकिन अपने माने करें जरूरत पड़ी तो उन सब को मार के टैक्स लेयाओ मार तो वो भी हमें सकते हैं तो मुन्रो के राइटवरी एक ने उनके सारे पावर चीन लिया लेकिन लोग अपने पाले गारों पर जान देते हैं सच तो यह सर हमारे लोग भी हुनसे डर के मारे कापते हैं तो याला वाड़ा नर्सिम भड़े वा उन सब के ताकत है सर तुमने उसे देखाये कभी? देखा तो नहीं लेकिन उसके बारे में कहानिया सुनी है तस परस के उमर में अदम खोर्चीता मार के अपने कंदे पर उठा लाया था यू इंडियन्स आर ओल ब्लाड़ी बाबैरियन्स मादवाया सुनी सुनाएं बातों पर भरोसा कर लेते हो उस एरिया को कलेक्टर नहीं बलकि चाहिए एक हंचा तोरा है राजा और काला उसका स्रेव इस बनारश सिल्क के लिए विक्टोरिया शिप छे वहीने से वेट कर रहा है हमारे पास रंग नहीं है सरकार रंग हम तुम को देगा ये ब्यान ही तोहा है हिंदू मुसल्मानों की बीच प्रेम का त्योहार ये आँ अगर मुझे पता होता आप आ रहे हैं तुम यहां कभी नहीं आती हैं और मैं यहां सिर्फ इसलिए आया क्योंके तुम यहां आने वाली थी ताके अपने मन की बात बता सको मेरे मा बाबा बचपन में ही गुजर के थे मेरे अपने सब मुझसे दूर हो गए मैं जिस किसी को भी चाहती हूँ उसे खो देती हूँ हमेशा इसलिए मैं देवता की शरेन में आ गई और अपनी कला से उंकी बूजा करने लगी मैंने देखा हैं आपको बहुत महान लगती हैं आप मेरे पास मत आई है बना आपको भी खो दूँगी तुम मुझसे दूर भी चली जाओ फिर भी मेरा प्रेम तुमारे साथ रहेगा बोलो जैसे भागमती के नाम पर ये भाग्य नगर बना है वैसे ही तुमारे लिए वीर वेंकट महालक्ष्मी के नाम का एक नया नगर वसा दूँग बताओ लक्ष्मी बोलो लक्ष्मी नाम के आगे नर्सिम्मा जोड़ दीचे बस स्वामी नोसम के लिए को खाबर भेजती है नर्सिम्मा रेट्टी वहां भी नहीं है और आज कार्थिक पुर्णिमा है उसे दीले पर दीपक चलाना है उसे याद तो होगा न वो हर कार्थिक पुर्णिमा के दिन दिया जलाता आया है आज भी वही जलाएगा नर्सिम्मा रेट्टी को सबते पताने का समय आगया कल यग्य की त्यारी कीजिए ओबना ये सब क्या हो रहा है कोई यग्य होने वाला है गुर्जी भी आए प्रणाम गुरुदे पायुष्मा मा सीमा में अकाल पड़ा है वर्षा के लिए यग्य करना होका चलो जैसे आपकी आगया नर्सिम्मा ये वस्त पहन लो बोलना आप बोलीना मा कोवारे पुर्शों को तो यग्य नहीं करना चाहिए तो फिर मैं कैसे तुमारा विवा बच्पन में हो चुका है सिद्धमा के साथ हो चुका है नर्सिम्मा जैसा अकाला बड़ा है तुमारे बच्पन में भी बड़ा था जोदिश की अनुसार ये यग्य सर्फ तुम कर सकते थे पर इस्तेती कुछ ऐसी बन गई की यग्य के लिए हमें से धम्मा से तुमारा प्याह कराना पड़ा यग्य की खातिर हमने ये सब कर दो दिया फिर पदा चला तुमारी कुंडली में दूश है तुम और तुमारी पत्नी 24 वर्षों तक एक दूसरे को देख नहीं सकते थे वरना तुमारे प्रांड संकट में आ जाते तो हमें तुम दोनों को अलग करना पड़ा दोबारा यग्य की घड़ी आते ही तुमारा दोश समाम थो गया सिद्धिमा के साथ तुमारा विवाख देवदाओं का निर्णा है जा आगे बोलो लोगों के अश्रु मिटाने के लिए सिद्धिमा के साथ यग्य करो जा लोगों के लिए यद्को फटने के लिए सिद्धिमा का निए जाय है झाल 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 मुझे आपसे कुछ कहना है कह सकती हूँ ये प्या ये प्या ये प्या आपकी इच्छा से नहीं हुआ है ना बच्पन का प्या है इच्छा अनिच्छा का सवाली कहा हुआ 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 है आपकी जाल आपकी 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 बात तो सही है पर मैंने तो बच्पन से सिर्फ आपकी को चाहा है तुम्हें पता था कि हमारा ब्या हुआ है और क्या मुझे तो बच्पन से ही पता था बच्पन से लेकि आज तक आप ही मेरे संजार है आपके लिए नचाने कितनों से लड़ें यहां तक कि अपने अम्मा से भी सब कहते थे कि अगर मैंने आपको देखा तो दोश लगेगा इसलिए आपसे कवें मिलना ही पाई आप यह के नहीं करेंगे नीन खुलते ही पहले आपके बारे में पूझती थी आपकी वीरता भरी कहानियां सुनकर बहुत खुश होती थी हर रोज आप जिस मंदर चाती थे मैं भी वही चाती थी जैसे आप पूझा करते थे वैसे मैं भी पूझा करती थी उस दन उत्सव में जैसे ही मैंने आपको आते हुई देखा मैं सरोवर की उर चली गए मुझे डर था कि अगर आपको पानी में भी देख लिया तो आपको दोश लगी यह 24 साल मैंने कैसे गुजारे सर्फ मैं ही जाटी हूँ मुझे सर्फ उस बाल का इंतजार था जब आपको जी भार के देख सको या क्या के समय भी मैं आपको देखने पाई इस डर से के कहीं अब आपको देखे रोना पड़ो वहां लो देखते तो क्या कहते आप कहे तो अब देख लो आप मुझे एकफ़ चन देंगे मैंने अपनी सारी सिद्दगी सर्फ आभी कुछ आए मैं आपको कभी नहीं रोकूंगी चाहे जैसे रहे लेकिन आप एक पज़न दी चाहे की मुझे कभी नहीं जोएगे दो वेलकम टु कुछूंटला सरकार स्वागा नहीं करेंदी ये लाका बहुत ज्यादा पीस्फुल लगता है कि समाचार है तुमारे लिए अब तुम्हैं फसल पर लगान देनी की कोई जरूरत नहीं आगा है है वेज़े में नहीं कुछिश्रा बात्त अब से फसल प्याधा हो या ना भी जितनी जमीन है उतना लगान तो फिर कानून के मुताबेक यह समीन हमारी इन मजदूरों को इनकी मेहनत का जोपनता है दे दो रगवाचा नहीं हम मजदूर सरकार यह समीन हमारी माँ है मां के बिना कैसे जीएंगे सरकार कहा तक है तुम्हारे समीन उस पहारी तक है को पांच गउन आप पने समीन को बचाने के लिए तुम कुछ भी कर सकता है जहां दे सकते हैं सरकार लेकिन अगर तुम हमारे गोड़ा भी तुमसे आगे निकला तो वहाँ से जमीन हमारी हो जाएगी लेकिन अगर तुम हमारे घोड़े से आगे निकल गये तो वहाँ से जमीन तुम्हारी तुम्हें शर्ट मन्जूर है रॉन! भी को मेरे तुम्हार है वहाँ से जमीन भी करका पादर में हमारे जमीन, उममीन करेंजे लिते कैसे जमी km से साधर कि एब लोग इंप पड़ाए तो नुद किसाने शोरिया एफ्टा थार देंगा और लोग हिर्पडा कि अभुड़ कीनले कि वर जोर। कि अ कम आँपिशें आँपूड़ के सिंद परने कि आँपूड़ कल्यार, काईब है स्भाने में सरकार, लगता है अपना घोडा मैसोर से पहले नहीं रुके जा रॉन, यू यू नहीं रॉन, यू यू थां है आपने बोला लगा नहीं देना लेकिन जैक्सन सर बोलते हैं आप तो पालेगार है ही नहीं यानि नोसम का आपको गोद लेना नए डलहौजी लॉक के मुताबिक वैर कानूनी है तो आप इस जमीन के कानूनी वारिस नहीं हुए है मेरी विरासत पे सबाल उठाने वाला तू हो तक हो नहीं मेरे दादा विलाएद गए थे तो उनसे तू पैदा हुआ था या तिरा बाफ तू मेरा भाई है पेटा है नाबाद है एखो तू है अचा इनकी तरह दू भी मज़दूर है लगान नहीं दिया तो सजा जरूर मिलेगी और ये आख क्यों दे तुझे हम लगान अम बादल तो लगान नहीं मागते विट्टी भी नहीं मागती फशल भी नहीं मागती तो तू कॉर होता है लगान भाज लगान समीन से लेकर फसल तक सब हमारा है पसीना हमारा है खेत हमारे है बीच हमारा है बानी हमारा है ये धर्थी हमारी है इसका अनाच हमारा है तो फिर हम तुझे लगान क्यों दें आम इस धर्थी की संतान है, इस मिट्टी पर हक हमारा है, तो पहर हम कुझे लगान क्यों दें? शुपया, सरका, इस भूमी पर हल किसने चलाएं? हमने चलाएं! तो इसकी पैदावार पर किसका हक है? हमारा है! सरकार, रुप जाएं, जरब भीर तो देखिए, देखिए चारों तरफ, यह समय ठीक नहीं है, चलिए, प्लीज कम! अपना सर जुका, जुका! अब जा, और ध्यान रहे, सार उठाने की गलती हर्किस मत करणाएं! अब सीधे लंडन में ही सर उठाना, वरना बच्ताएगा, यहाँ दुबारा कदम रखा, तो सर काट तूगा, चलिए! सरकार, घोडे ने क्या किया है? नरसिमा रेड़ी ने इसके दिल में डर भार दिया है, जब भी हम इस पर बैठता है, यह हमें उस डर की याद दिलाता है! इस नरसिमा रेड़ी को मारने के लिए, मद्रास से पठालें बुलवालें सरकार! मद्रास की ताकत हमारे दम से है, मारना हमें नरसिमा रेड़ी को नहीं, उन गोलामों में सर उठाती हुई बगावत को है, हम दिखाएगा उन्हें डर किसे कहते, फिर देखेंगे ताकत किस में है? उसका एर्या छोड़दो, बाकी पूरे दत्त मंडलम से ताक्स कि वसूमे दो, अर्द है हुए सभी लोगों की चीख है, उसके गाउं तक चानी चाने चाने, इतनी तैश भेला दो, के उसकी हिम्मत ही टोट जाएगा, कि अजसे पाई मजगा चाने लोगों टुछ झाने उप एंप दो, इतनी थितर्या देएवागारे चाने आट, की वगोगों की तैजसनी आदो, वगोगों कोुएएएपएएए एंदो, अबड़े उसका हैं, इतनी आद़ा देखे एंदो, सवाय तुंने लगन्दने समना क्या ए् अपना लूटाओ एक मुठी धन भी हमारे हाथ से जाना नहीं चाहिए सब रेडी है साँ सिर्फ एक एरिया को छोड़ कर ले प्रडा मालिक बोलिए मालिक कल जंगा मलाया जी बड़े पैवाने पर भूमी पूजन करने वाले हैं आकाल के कारण जिनकी शादियां रुख गए थी क्यों न वो भी संपन कर ले जरूर ये शुबामंत्रन आप मेरे बड़े भाई को दे दीजे जैसे आप गेच जंगम मलाया जी सरकार बैखल जगनात मंदिर अपनी पूजा करने जाऊंगा जी आप उसी समय अपनी भूमी के उपहार में दे दीजिए जी सकता है पेंशन हा ओ देखो ता सही पेंशन लेने आया था मिल गई ना पेंशन देख लिया ना हाँ और दिया नर्सिमा रेडिकों हम उसे बालेगार नहीं मानते क्योंकि उसे तो गोड लिया गया था इस को समझ में नहीं आया कि पेंशन न अरे पहले भगवान को भोग लगाएंगे उसके बाद ही हम खा सकते हैं अरे प्रत्रीक आए अपने फशल की पहली कटाई देभी मा को और पढ़ करें इस दो अब बहुत बढ़ एक उससे को अची कर्चिक अब बहुति है और उन्युक्तर क्यों करें रूब दो आपढ़ने महान आप शन्युक्तर करें काँ! लाक्तास बार फसला चीहुई सोजा सरा अनाज गारी में डान दो सरकार, सरकार दो साल बाद इतनी अची पैदावार हुई है हम ठोड़ा ठोड़ा करके लगान भर देंगे क्या, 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 याद है आपने कहा था ये फसल हमारी है ये धर्ती भी हमारी है इतनी हिम्मत कहां से आगई पहुई है अगर हम 66 गाओं की पैदावार भी ले जाए तो एक साल का लगान रह जाएगा सरकार, सरकार पूरा अनाज आप ले गए तो हम लोग क्या काईगा ओके इनको अमारा बिटिश रोल समझाओ रागवचारे की सरकार सब ध्यान से सुनो, पृटिश सरकार ने नया कानून पास किया है आज से गाओं में जिसका भी प्याह होगा उसकी दुलन पहले गोरिल साबों के साथ सोई इससे तुम्हारा ही फायदा है इससे तुम्हारा काला नसल गोर हो जाएगा साब से पहले हम इन तस तुनहनों के साथ सुएगा ओ, डर क्यों रही हो हमको सब एक साथ थोड़ी चाहिए रोज रात एक काफी है तुम सबे काउवाले फैसला करो के कब किसको भेज न है और अपनी फसल वापस ले जाओ तुम लोग फसल दोगे या फिर लड़किया अरे, मूप क्यों रहो सरकार ने कहा है कि लड़कियों का थाब फसल से चुकाएंगे लड़किया दो फसल ले जाओ सरकार, उख तो हम घर भी सह लेंगे, बेज़सती नहीं सह पाहेंगे, सरकार अनाचलेज़ चाहिए सरकार, आप और नाचलेज़ चाहिए सरकार अवरत की इज़त के वास्ते तुमने श्यासतकाओं की फसल कुर्बान कर दी कुरूजी! यू बलोड़ी ब करद दृतिक! इसोज़िस पट्राइब! कुरूँ दुट पर दो! दूखता हैं जुटूजी, जूँचे? मस्वया मस्वया, वापस रख डimaan माफ कर दो सरकार, चोटा है फिरसल चोरी मैरे चोरी नहीं कहिं एकीमा ये हमारा है ये लोग चोरी लेके जा रहे है फिरसल नहीं बोलते बीटा वापस रख डे नहीं रखूंगा पश्थ केने घुछ जुर्टोंशी जुर्टोंशी पाहक जुछी अगा म्छिष भगा मुजशी cenई जुर्टों equipment ले पी committee जुर्टर थे बुड कर दोर स्टूल बाह जाम और को अेनियो कि अी कर दो कि अी या मुनिक नेनियो झाल, झाल! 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 है कर शाम छे बज़े तक तुम्हे वक्त दिया है अने दोसे हम कोई अल्गुंटना में ही रहेंगे मास्खेब के काम उसे को लो हमारा पाउप और के माम भी मांगे और उसको अपना खुलाब बना कर जिन्दा चोड़ देगा अन्ना उसे भी जही चला देगा तुम्हरे सामने अबना सकार तिन्दोरा पिठवा दो इस दत्ता मन्दम के काओं गाओं कली कली घर घर में ये एलान करवा दो कल शाम से पहले उसके घर में घुसके उसका सर काटूँगा और रेनाडू का बच्चा बच्चा ये अपनी आखों से देखेगा इस वासूम की चली हुई मुठिया साक्षी है और सूली पर चड़े ये किसान साक्षी है इन दुलहनों की आखों के आश्चू साक्षी है ये बच्चारी नरसिम्मा रेटियू से पुर्तियू ड़न देगा अभी ये अभी ये ये अजया अभी आवारे थाजयकनावा रेगा झाल एा झाल कर दो कर दो हुआ है कर दो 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 कर प्रुटिए झाल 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 ये युद अपने लिए नहीं लड़ो अपने भाईों के लिए अपनी माओं के लिए अपने बच्चों के लिए लड़ो का है इतिहास हमें याद रखे या नहीं लेकिन आज इतिहास हम से लिखा जाएगा हम उनके लिए सिर्फ चालिस आमाद में जरूर हो सकते हैं लेकिन इनी चालिस ने का सामराद चिकरा दिया इतियास इसका गवा होगा जुद का मैदान तुमने नहीं देखा तो क्या हत्यार उठाकर कभी नहीं लड़ा तो क्या शिकार करना तुमारे लिए निया नहीं है वैशी धर्म्दो को मानना तुमारे लिए नहीं है जलो शिकार करें ये धर्दी किसकी है ये यूद किसका कुझे किसकी होगी सायरा ये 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 धना अच्चलरी तार्ट! आया ग्ष्यक्ट खार्ट, रख्या करना जगनाथ है भंग कर दो की सर्व requests है राइज कर फदिल ार्ड़पिझُ कर दो कर दो कर दो कर दो 3 पसा सुष्छ जीत जीत nous एंज जीत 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 है कि जीत जीत है दो एंज जीतित है भाई! बढ़ा! एड़ा! प्रह डोड़ ख। और डिर वाराइ अष़ गोड़ हम पुरिव खुब भाराइ भाराइ लिए है वाराइ जब लेहाँ तेGER मिलमा बोदेश सेफे़ा है, मुझे अचिन देशातो नुदूरी है. कि अरनी कि अर्टाइब? कि ईरोड़ник HP7 कि अरनी कि अर्टाइब... कि अर्टाइब. रहा, कि अरनी, अरी और नहीं? वाया, वाया outcomes भॉचिक अर्टाइब हुआ पाल निर्ट कर कर्या रह्याने लगता। कर रसार रहता हुआ कर रहता। करेंदोप म को कर को कर दो लो है कर दो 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 कर कर दो पुट। अर वाता है करेंगा अरे वाता की दूट तर्शोप सॊची एक नाया अर्शोफ एक तर्शोप अर्शों ढौराइज वाता दिए वाता है थाता है झाल झाल प्रि प्रि कि डर के मारे किसी पालेगार ने तुम्हारा साथ नहीं दिया पर तुम अकेले डटे रहे उसी बल तुमने मुझे चीत लिया वही तीन सौ फिरंगी तुम से डर गए और जिस बल मेरी मदद मागने आ गए उसी बल तुमने उन्हें भी जीत लिया और मैं तुम्हारे इसी चीत को अपनी आखों से देखने आया हूँ साइरा नरसिम्हा रेटी तुम मुझे पसंद आये अपको राजु पर तुम मुझे पसंद नहीं हो जो कुछ मैं करना चाता था तुमने मुझसे पहले कर दिखाया जहां पर मैं रुका वहां तुम आगे बढ़ गए इसलिए तुम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं हो एक दिन इस सांदोलन में तुम से आगे निकल जाओंगा और मैं खुशी से तुम्हें जाने कूँगा साहिरा से साहिरा से से साहिरा बेटा से साहिरा के लिए लडने वाला कभी मरता नहीं सुबया मेरे बेटे का नाम होगा सुबया उसका सर बस आ रहा है सरकार उससे एक सर के लिए इतनी सारे कित क्यों मन रहा है क्यों मन रहा है एक संदेश भी भेज़ा है सरकार जो हराम के जने रोटिया देने वालों के हाथ काट देते हैं उनके लिए चिट्ठी नहीं जेताफ नहीं है एक आदमी को मारा तो मुझे डाकू कह दिया अब की बार तीन सो को मारा है तो समझ जाओ ये एक आंदोलन है स्वतंत्रता के लिए जन जन का आंदोलन आज के बाद जहाजों में भरके हमारे सफेद का पास विलायत नहीं जाएंगे तुमारी सफे चमणिया जाएंगे अपनी भारत भूमी पर खड़ा में तुम्हें साफधान करता हूं मेरा देश छोड़कर चले जा वरना युद्ध होगा तुम्हारा शुक्चिन तक मच्छारी नर्सिम्हा रड़ी डिए ठाप रिए हो द्हेल इस नर्सिम्हा रड़ी सकार नर्सिम्हा रड़ी का थितर पंगा कर दो कर दो हमारे सामने खुदा कर हमें चितावनी दे के चला गया जद शरू कर गया है सरकार मैं खुश हूँ के आप लोग हमारे साथ चुड़ गए अब हमारा विद्रो जन जन का अंदोलन बन जाएगा अब आगे क्या करना है हम अगर अपने किलों से लड़ते रहे तो इसे पाले गारों का युद कहा जाएगा लोगों के साथ रहकर लड़ेंगे तो ही ये जन अंदोलन बनेगा हम प्रजा के साथ ही रहें सिद्धमा क्या आज तक मैंने तुमसे कभी कुछ मांगा है कभी नहीं यहां क्या कह रहें क्या आज तो मुझे एक वचन दोगी क्या तुम मेरी तने लड़ सकती हो कि मेरी जीवन संगनी तो तुम होई लेकिन क्या तुम मेरी संगर संगनी बन सकती हो मतलब आप यूद करेंगे अंग्री सोसे और मैं जीवन कहीं करेंगे यूद बेना आपके लड़ने के लिए तैयार रहो यही ना मैं लड़ोंगी आपकी महा और बेटे दोनों का ख्याल रखोंगी अकाल मिटाने के लिए हमारा मिलन हुआ था और आज देश के लिए हमें अलग हो रहोगा मेरे सुवाबिमान और संगर्श के लिए तुम बच्पन से बलिदान देदी आ रही हो इस जनम के लिए क्या तुम मुझे शमा करवाओं यह क्या कह रहें ऐसी बात मत कीजिए सब कहते हैं आपका प्यार कोई और है और मैं भी जानती हूँ कि यह सच है लेकिन मैं आपको रोकूंगी नहीं यह धर्दी और यह लोग इंको आपकी जरूरत है ना चोड़ने का वचन दिया थान आपने आपके वचन को कभी तूटने नहीं थोगी आज मैं आपको आजाद कर रहे हूं निश्चन दोकर लड़िये आपको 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 हूं आपकोım युद में साथ लड़ रहे लोगों को मिसाल देने के लिए उन होने सारे रिष्टे इत्याग दिये मेरे साथ चलिए अलसबा से पहले आपको कोटा कोटा छोड़ने का आदेश हो सारकार की तरफ से मैं आखरी बार पूछ रहा हूं वो नर्सिमारे डिक कहा है पता दो हमारे दिल में रहते हैं वो हाँ शूट दॉट दॉट अज्ट दॉट अज्ट दॉट हम्स हिम कितने लोगे उसके साभ यही कोई साथ अस होगे साथ नो साथ नो साथ साइरा, साइरा बान्छनाइ भान्छनाइ बाइचा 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 हिप झाल प्राव झाल भी कि अन्हें कैसे पुदा कि हमने उसे करभा की ले में छुपाया है नर्सिमा सुलो बईया से खुल हो गई उन लालच में पढ़ गारते हैं भाट जाओ सांद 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 कर दो भूलक शमा की जाती है विश्वास खाते हैं तुने के बल भाई से नहीं बलकी आंदोलंग से चल किया बड़ी मा आप जैसी माता से जनम लेकर भी इसने अक्षम में अपराद किया है इसे क्या सजा देनी है ये आप पर देदी मेरी खादिरे से शमा कर दो जार महिने से हम उसे जंगलों में दून रहे हैं पर उसका कोई पता ने चला उसे जिंदा पकड़वाने वाले को पार्च हजार का इनाम दिया जाएगा जानता हूं वो कहा है कितना दो गए अभी और कितना दूर चलना पड़ेगा बस आ गए लाइसा तो पूरा भी ले गदा जितना बोला था उसे उसे जादा ही मिलेगा जलो आपके लिए इदर आया था और यापके सर पर लगए इनाम के लिए द्रोही दे दिया इनाम मैंने इसे तुम हो काँ राजय पांडी कहां से आयो तो वीरों को जनने वाली तमिल भूमी से लेगन यहां क्यों आयो आप छे महीनों से गोरों के साथ अखेले लड़ रहे है तुम तमिल हो और हम तेलघूllor साथ कैसे लड़ेंगे भारत मां दोनों की मां है। तो यह मिरे वाई हूए? कुछ भी होसकता है! हम लड़ लेंगे, भरूसा रगी! नरसीमा रेड़ी के बारे में कैसे जानते हो नरसीमा रेड़ी को तमिलाट में सम्लों जानते है गाओं-गाओं में इनकी बहदूरी के गीत गाये जाते है भया आपका नाम जन सकती हूँ? लक्ष्मी आपने तो आंदूलन में नए प्राण भूप दिया उनके बारे में ऐसे गाया जैसे, आप उन्हें जानती है? मैं भी तो इसी का इसा हूँ, और वैसे भी उनके बारे में कौन नहीं जानता? शमा करना, आपकी अनुमते के बिना आपके साथ गाने लगी सिर्फ साथ गाना काफी नहीं है युद्ध में अपना कोई वीर भेजिए मैंने तो युद्ध के नायक को भीजे मैं उनकी पत्नी हूँ क्या वो भी यहाँ मैं उनके लिए बाधा नहीं बनना चाहती थी इसलिए उन्हें आजाद कर दिया उनके बिना जीना आपको मुश्किल नहीं लगता वो मुझे जीवन भर का प्यार पहले ही दे चुके है सही का मुझे भी आपका बेटा क्या मैं नहीं बेटा नहीं रोते किसे क्या देना चाहें भगवान सब जानता है आपको परिवार का भार दिया और मुझे आंदोरन को लोको तक ले जाने का सही का क्या हुआ आज से ये रेनाडू की भूमी स्वातंत्र है अपनी मात्र भूमी से एक एक अंग्रेज को खदेड़ दूगा बता दो अपने लंडन के आकाओं को मैं रेनाडू का ने अमाराज हूँ बता दो कि अगर मेरी धर्ती पर पाउ रखना है तो उन्हें मुझे लगान देना होगा अब तो मंग्रेजों की नडाई गुलावों से नहीं स्वासांत्र भारत वासियों से है इसे पहले की लंडन तक बात पहुचे इसे रोकना ही पड़ेगा ये हम केसे करेंगे मा, आप सब अचानक या? हमें लगा कोई अन्होनी होने वाली है नर्सिमा पूरे परिवार को तुम्हारी चिंता हो रही थी इसलिए हम तुम्हें देखने चले आए तरने की कोई बात नहीं है मा जैसे पलके आँखों की सुरक्षा करती है वैसे ही इसे ना मिन मेरे लिए प्राण देने वाले वीरा रिटी जैसे मित्र है कोई अन्होनी नहीं होगी आप चिंताना करें इसे राजा बनाने के लिए मैंने इसका साथ नहीं दिया था रहनाडू का राजय एक हो सकता है और वो हूँ मैं आउकु राजू मैंने तो सोचा था आउकु राजू मर गया आज पता चला वो जिन्दा है मुझ से हाथ मिला दो दोनों मिलकर राज करेंगे कैसे नलसिमा रिटी और उसके परिवार को मिटा कर कोकरेन का दस्तखत किया हुआ राजी नम आएगे हम इस विद्रोह को दबा पाए तो रेनाडू के दो हिस्से होंगे उत्तर का राजा मैं और दक्षन के राजा तुम बनोगे पर हम दोनों काफी है हम जैसे कई और लोग हैं सेना में बस तुम जैसा एक साथ ही चाहिए तो बताओ कब करें आज रात को जो भी करना है आज रात को ही करना होगा बसे रेटी आज रात को अदी रात को जब सब सू rहे होंगे मैं के लेके द्वार खोल दूँगा मेरे आदमी अंदर आजाएंगे नवसhus एमारेट इससब से आखरी वाले कमरे में सोता है सब अपने कमरे में सू रहे होंगे तब मैं अंदर से धर्वाजा खोल दूँगा पूरब वाले कमरे में उसका अंगरक्षक राजा पांडी सो रहा होगा उसे मैं मारूंगा और गुटर पांडी सो रहा होगा तो करेंदव कि डिले वाले कि एंगरक्षक राजा अपने बास अपने राजा को दोखा देगा मैं अपने राजा को कभी दोखा नहीं दूगा दुश्मनों से लड़ने से पहले आस्तीन के साफ को पैचानना ज़रूरी है तुमारे ज्छल के कारण हमारे कई साथी मारे गए उसी वक्त मार देना चाहिए था तुमें लेकिन तुमारे जहरीले एरादों में और कौन कौन शामिल है यह जानने के लिए मैंने ये खेल खेला अब खेल खातू अना सीने में नहीं वो तो वीर की मौत होती है यह पापी सौगंद खाकर मुकर गया है यह दलवार इसकी गर्दन में गुसा दो अब कराजो खेला नहीं आपकर अब करता है शमा मांगने वाले का मर जना है पैतर है बसे रटे शाबाशनर सिमा नायक हो तो तो तुम जैसा एक एक द्रोही को ठोन के मार दिया एक द्रोही अब भी बाकी है वीरारेटी जब तक डर और लालच है ऐसे लोग रुकावट बनते रहेंगे मैं तो इसे वही मारने वाला था लेकर फिर मुझे तुम्हारा ख्याल आया इसे क्या दंड देना है यह तुम सोचो प्रित्यो दंड ही विश्वासकाती की सजाय चाहिए वो मेरा मेटा ही क्यों ना हो तो में यहार बन्सेन होगा हुच बच्पचर दो घब कर दो इसे तो अब się? ज्यत्स अच्रेवित स्गर्ज की थे थे था किया अपा अपूर अपूर प्रश्टर की अपूर्य के लिवाजंत। लक्ष्मी यही है सरकार गाउं गाउं घूम के लोगों को भड़काती है आजादी के गीत काती है नचनिया है तलवार युद जीट सकती है लिकिन कला युद छेट सकती है ये नरसिमा रेडी से खतरनाक है सरकार ये नरसिमा रेडी की प्रीमी का है soldiers ये लोगों को अपनी कला से भड़का रही है आज हमारी भी आग भढ़खाएगी बिना कपनों कम से कम मैं अपने आखें तो सेंख लू यह शरीज तिर्फ नर्सिम्मा रेडी के लिए है कोई और इसे छूने की जुर्रत नहीं कर सकता हूँ क्या लगता है नर्सिम्मा रेडी तुझे बचाने आएगा सरा अपने चारों तरफ तो देख बारूत से भरे यह हजारों पक से युद्ध के लिए नहीं नो संगहर की तत्मंडलम में कोई सवेरी का सूरज नहीं देखेगा तेरा नर्सिम्मा रेडी भी नहीं कोई रास्ता नहीं है तेरे पास चल नाच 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 हर जीवन का महत्व होना चाहिए हर मृत्यू एक नए जीवन का शुभारम होना चाहिए जिस दिन अपने जीवन का लक्ष पा लिया उस दिन अपने मृत्यू का उद्देश भी पा लोगी नहीं चाहिए मृत्यून गोत बचे का मृत्यून झाल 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 जाजमान बृतक का नाम बताईए लक्ष्मी लक्ष्मी नर्समारेटी फ्रीडम फाइट वो समझता है कुछ चूहों के साथ मिलकर वो जनान दोलन शेर देगा हमारे खिलाफ कैसा जनान दोलन बाई लॉर्ड शेरों की सेना से डरनी की जुरूरत नहीं अगर उसका नायक चूहा हो लेकिन चूहों की सेना का नायक शेर हो तो डरने की बात है वो हर चूहे को शेर बना देगा इस वीर तिलक से तुहें भारत मा के माथे पर आजादी का सिंदूर लगाना है युद्ध का ऐलान करो उसे संजोते के लिए बनाओ अगर वो मना करें तो उसे माद लाओ जाओ बिटा रन भूमी में विज़ाई हो युद्धुद्ध पार प्राकर वीर बेतो! पात्र भूमी का रिर्ड चुकाने का समय आगया है! अपने रक्ट से आज हमारे इस पावंदेश को हमेशा के लिया असाथ करें! शेया! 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 प्रुड़ शेरं बेश। प्रुड़ प्राद थे प्राद रिर्डेश व्राद व्राद प्रबदारे के थास है प्रबब देह थास व्य ली लीडों चार्णिटों में औो जार्णिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है कि अज़ से पुर्ण बाद कर दो डर्ण संद सुझाने जो थे उन्हां आपर हो प्रावाले खुझाने बाद करेंग एगसा जा फुछे टेशित उपिंगा हि है। कि अजए बहां जाड़े! कर दो हुआता है जय अिहां! करें ख sutरें करें कि जुएरे लिया! ओया felूट चलवा टूएिया.. सबस्टोरियों झाल, आएग अरोब लिलाएंडर आएगे ओमाना, खशाएंजर परे साइगे ठाएगे आएगे ड़्ड़ों उए आएगे जाएगे आएगे! गाट बाटे! झाल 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 झाल